Welcome to the another vlog guys. और यहाँ पे मेरी मम्मी ने रजाई धो के रख दी है क्योंकि समर शुरू हुआ है तो सारे विंटर के कपड़े अभी धो के रख देंगे हम लोग। और अभी अंक शास्त्र के अनुसार मैंने मेरा नाम चेंज किया है तो डेली लिख रही हूँ पचास बार। और ये ग्रीन वाला पेन भी लेके आई हूँ ताकि मेरे हाथों पे मेरा एंजल नंबर लिख सकूँ और मनी अट्रैक्ट हो तो ऐसा मैंने वीडियोस में वगैरह देखा है तो उसके हिसाब से ही कर रही हूँ। अगर रिज़ल्ट आए तो मैं आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। और फिर यहाँ पे हुई है दोपहर, मैं पॉडकास्ट देखी, हॉरर पॉडकास्ट, और फिर अभी आई हूँ नीचे तो मैंने नींबू पानी पी लिया। और ये कौन सी सब्ज़ी है आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और मेरी मम्मी ये सारी सब्जियाँ खेत से लेके आई है, तो पत्ता गोभी, टमाटर और फिर प्याज के पत्ते, तो ये वाली सब्जियाँ भी लेके आई है खेत से। तो हमारे खेत में बहुत सारी सब्जियाँ हैं, गोभी भी है। और अभी यहाँ पे मैं आप लोगों को हमारा गार्डन दिखा देती हूँ। तो ये है हमारा गार्डन और यहाँ पे ये मशीन है, तो इससे अभी सोया अलग और मिट्टी अलग कर देंगे हम लोग। तो इसी के लिए हम लोगों ने यहाँ पे देखो बोनियों में अभी सोया भी रख दिया है। और यहाँ पे अभी ये पापड़ वगैरह डालने की वजह से गंदा हो गया है, इसको भी आंटी फिर बाद में क्लीन करेगी। और ये थोड़ा सा सूख गया है तुलसी का पेड़, थोड़ा सा गीला है लेकिन फिर भी कल पानी डालूंगी क्योंकि समर में बहुत ज़्यादा पानी लगता है पेड़ पौधों को। और यहाँ पे शाम के वक्त दादी ने तुलसी वृंदावन में दिया रख दिया। और फिर अभी थोड़ा सा बाहर का व्यू दिखा देती हूँ आप लोगों को। तो पेड़ पौधे बहुत ज़्यादा है और ये हॉल का लाइट अभी हमने चालू कर दिया है। तो येलो कलर काफ़ी अच्छा लग रहा है। मैंने नेक्स्ट डे vlog कंटिन्यू किया और अभी क्लीनिंग करी हॉल की। और अभी जा रही हूँ डेली की तरह मेरी रूम की क्लीनिंग करने के लिए। दोपहर को तीन चार घंटे ही रहती हूँ रूम में, लेकिन मुझे क्लीनिंग काफ़ी पसंद है। और जैसे कि अंक शास्त्र के अनुसार मेरी कुंडली में मूलांक चार आता है, तो फिर चार के अनुसार राहु आता है, तो फिर क्लीनिंग तो करनी पड़ेगी। और ऊपर देखो छिपकली, तो डेली रूम में छिपकली आ रही है और बाहर भी छिपकली दिख रही है डेली। और मुझे काफ़ी डर लगता है छिपकली से। और यहाँ पे मैंने अच्छे से बेडशीट झटक के फिर अच्छे से लगा दिया और फिर झाड़ू लगाई रूम में और फिर पोछा भी लगाई। तो ये कलर की सीमेंट की वजह से उतना ऐसा नहीं लगता कि क्लीन किया हुआ है, लेकिन मैं डेली क्लीन करती हूँ। और यहाँ पे मैंने थोड़ा सा योगा कर लिया और ये रहा बाहर का व्यू। और इसी के साथ ये vlog होता है यहीं पे ख़त्म।